परिचय आवोकाडोज एक अनुठा फल है और हस किस्म सबसे लोकप्रिय में से एक है वे न केवल स्वादिष्ट हैं बलकि वे कई प्रकार के स्वास्थ्य लाभ भी प्रदान करते हैं इस वीडियो में हम हास एवोकाडोज के स्वास्थ्य लाभों का पता लगाएंगे कि वे कैसे उगाए जाते हैं और कुछ स्वादिष्ट व्यंजनों को आजमाते हैं हम हास एवोकाडोस के इतिहास और उनकी लोग प्रियता में व्रिधी, हस एवोकाडोस और अन्य प्रकारों के बीच के अंतरों और उन्हें ठीक से स्टोर करने और पकाने के तरीके पर भी नजर डालेंगे अंत में हम अन्य फलों और सब्जियों की तुलना में हस एवोकाडोस के पोशन मूल्य उन्हें स्वस्थ आहार में कैसे शामिल करें और एवोकाडो की खेती के पर्यावरणिये प्रभावों पर चर्चा करेंगे स्वास्थ्य सुविधाएं आईए हास एवोकाडोस के स्वास्थ्य लाभों पर चर्चा करके शुरू करें वे मोनोणसेचुरेटेड और पॉलियनसेचुरेटेड वसासे भरपूर होते हैं जो हृदय स्वास्थ्य के लिए अच्छे होते हैं इनमें फाइबर, पोटेशियम और विटामिन सी के और भी छे भी होते हैं एवोकाडोस खाने से कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने, सूजन को कम करने और स्वस्थ पाचन को बढ़ावा देने में मदद मिल सकती है ग्रोइंग हैस एवोकाडोस यदि आप अपने खुद के हस एवोकाडोस को उगाने में रुची रखते हैं, तो यहाँ आपको जानने की जरूरत है वे आम तौर पर गर्म, उपोशनक्ति बंधिय जलवायू में उगाए जाते हैं और अच्छी तरह से सूखा मिट्टी की आवश्शक्ता होती है एवोकाडो के पेडो को बीजों से प्रचारित किया जा सकता है, लेकिन तेजी से विकास और बहतर फलों की गुनवत्ता के लिए ग्राफ्टेड पौधे से शुरुवात करना सबसे अच्छा है हास एवोकाडो के पेडो को फल देने में लगभग तीन से चार साल लगते हैं, लेकिन इंतजार इसके लायक है स्वादिष्ट व्यंजनों अब आए कुछ स्वादिष्ट व्यंजनों की ओर बढ़ते हैं, जिनमें हास एवोकाडो का उप्योग किया जाता है आप गुआकामोल एवोकाडो टोस्ट बना सकते हैं, या अपने सलाद या सैंडविच में एवोकाडो के स्लाइस मिला सकते हैं आप इन्हें स्मूदी में या व्यंजनों में मक्षन या मेयोनेज के विकल्प के रूप में भी इस्तिमाल कर सकते हैं इतिहास हस एवोकाडो की खोज सबसे पहले 1920 के दर्शक में रुडोल्फ हस नाम के एक कैलिफोर्निया मेलमैल में की थी उन्होंने 1935 में पेड का पेटेंट कराया और यह अपने समरिध स्वाद और लंबी शेल्फ लाइफ के लिए लोगप्रिय हो गया आज हैस एवोकाडो दुनिया के कई हिस्सों में उगाए जाते हैं और लाखों लोग इसका आनंद लेते हैं अंतर हस एवोकाडोस और अन्य प्रकार के एवोकाडोस के बीच कई अंतर हैं हस एवोकाडोस में एक कंकर वाली त्वचा होती है जो पके होने पर हरे से काले रंग में बदल जाती हैं उनके पास अन्य किस्मों की तुलना में एक मलाईदार बनावट और समरिध स्वाद भी है इसके विपरीत अन्य प्रकार के एवोकाडो में चिकनी त्वचा और हलका स्वाध हो सकता है भंडारण हस एवोकाडोस को ठीक से स्टोर करने और पकने के लिए उन्हें पकने की प्रक्रिया को तेज करने के लिए एक सेब या केले के साथ एक पेपर बैग में रखें हस एवोकाडोस ओशक तत्वों से भरपूर भोजन है और इसमें केले से अधिक पोटेशियम होता है उनके पास स्वस्थ वसाभी होते हैं जो वजन प्रबंधन और रक्त शरकरा मियंप्रन में मदद कर सकते हैं पर्य फलों और सबजियों की तुलना में वे कैलोरी में अधिक होते हैं लेकिन अधिक फाइबर और स्वस्थ वसाभी प्रदान करते हैं एक स्वस्थ आहार में शामिल करना हास एवोकाडोस को स्वस्थ आहार में शामिल करने के कई तरीके हैं अपने सुभह के ओमलेट या स्मूदी में स्लाइस जोडने की कोशिश करें या उन्हें अपने पसंदीदा व्यंजनों के लिए टॉपिंग के रूप में उप्योग करें आप अपने व्यंजनों में मैश किये हुए एवोकाडो के लिए खट्टा क्रीम या मेयोनेस जैसी कम स्वस्थ सामगरी भी बदल सकते हैं और यदी आप एक वरित स्नाइक की तलाश कर रहे हैं तो कुछ एवोकाडो को स्लाइस करके और इसे कुछ नमक और काली मिर्च के साथ खाने का प्रयास करें तो हस एवोकाडो को अन्य प्रकार के एवोकाडो से अलग क्या करता है जब पोशन की बात आती है, हास एवोकाडो, स्वस्थवसा, फाइबर, पोटेशियम और विटामिन सी के और बीचे से भरे होते हैं उनमें एंटिक सिडेंट भी होते हैं जो सूजन को कम करने और हृदय स्वास्थ्य को बढ़ावा देने में मदद कर सकते हैं तो आप हास एवोकाडो, स्वस्थवस को अपने आहार में कैसे शामिल कर सकते हैं? वे अविश्वस नियरूप से बहुमुखी हैं और विभिन प्रकार के व्यंजनों में उप्योग किये जा सकते हैं जैसे कि गवाकामोल, सलाद, सैंडविच, स्मूदी और यहां तक की डेसर्ट जबकि हास एवोकाडो की खेती में कुछ पर्यावरनिय प्रभाव होते हैं जैसे कि पानी और कीट नाशकों का उप्योग, स्थाई क्रिशी पद्धतियों और कचरे को कम करके इन प्रभावों को कम करने के तरीके हैं अंत में यदि आप हास एवोकाडो के पेड उगा रहे हैं, तो सामान्य कीटों और बीमारियों जैसे रूट, सडांध और घुन के बारे में पता होना जरूरी है उचित मिट्टी की निकासी, सिंचाई और कीट नियंत्रन के उपाई इन मुद्दों को रोकने में मदद कर सकते हैं कुल मिला कर हास एवोकाडो किसी भी आहार के लिए एक स्वादिष्ट और पौश्टिक जोड है और उचित देखभाल और खेती के तरीकों के साथ आने वाले वर्षों में उनका आनंद लिया जा सकता है इसके अतरिक्त हैस एवोकाडो के अपने खेती के तरीकों के कारण कई परियाबरनिये प्रभाव पड़ते हैं कुछ क्षेत्रों में एवोकेडों के पेडों की मोनोकल्चर से मिट्टी काक्षरण, शरण और जैव विविधता का नुकसान हो सकता है खेती में उप्योग किये जाने वाले कीटनाशक और उर्वरक भी आसपास के जल्स रोतों को प्रदूशित कर सकते हैं और वन्य जीवन को नुकसान पहुचा सकते हैं हलांकि इन प्रभावों को टिकाओ क्रिशी पद्धतियों के माध्यम से कम करने के तरीके हैं जैसे इंटर क्रॉपिंग, फसल रोटेशन और प्राकृतिक कीट नियंतरन विधियों का उप्योग अंत में कुछ सामाने कीटों और बीमारियों पर ध्यान देना महत्वपूर्ण है जो हास एवोकैडों के पेडों को प्रभावित कर सकते हैं इन में रोट रोट ट्रंट कैंकर्स और विभिन फंगल रोग शामिल है निवारक उपायों में उचित सिंचाई और जल निकासी, नियमित छंटाई और रोग प्रतिरोधी रूट स्टॉक्स का उप्योग शामिल है कुल मिला कर हैस एवोकाडोस एक आकरशक इतिहास और जटिल बढ़ती प्रक्रिया के साथ एक स्वादिष्ट और पौश्टिक फल है उनके स्वास्थ्य लाभों, बढ़ते तरीकों, व्यांजनों और पर्यावरणिय प्रभावों को समझ कर हम इस बहुमुखी और प्रिय फल की पूरी तरह से सराहना कर सकते हैं